ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 22 मई 2024 बाबा के महावाक्य मीठे बच्चे तुम्हे कर्मा तीत बन कर जाना है इसलिए अंदर में कोई भी फिलो नहीं रहना चाहिए अपनी जाचकर कमिया निकालते जाओ मीठे बच्चे तुम्हे कर्मा तीत बन कर जाना है इसलिए अंदर में कोई भी फिलो नहीं रहना चाहिए अपनी जाचकर कमिया निकालते जाओ प्रश्न किस अवस्ता को जमाने में महनत लगती है उसका पुरशार्थ क्या है उत्तर इन आखों से देखने वाली कोई भी चीज सामने ना आए देखते भी ना देखो देह में रहते देही अभिमानी रहो ये अवस्ता जमाने में टाइम लगता है बुद्धी में सिवाए बाप और घर के कोई वस्तू याद ना आए इसके लिए अंतर मुखी हो अपनी जाज करनी है अपना चार्ट रखना है ओम शान्ती मीठे मीठे सिकी लदे रुहानी बच्चे ये तो जानते हैं कि हम अपनी दैवी राजधानी स्थापन कर रहे हैं इसमें राजाएं भी हैं तो प्रजा भी हैं पुरशार्थ तो सब करते हैं जो जास्ती पुरशार्थ करते हैं वा जास्ती प्राइज लेते हैं ये तो एक कॉमन काईदा है ये कोई नई बात नहीं है इसको दैवी बगीचा कहो वा राजधानी कहो अभी ये है कल्यूगी बगीचा अत्वा काटों का जंगल उसमें भी कोई बहुत फल देने वाले जाड़ होते हैं कोई कम फल देने वाले होते हैं कोई कम रस वाले आम होते कोई कैसे होते हैं फूलों के फलों के ऐसे भिन भिन प्रकार के जाड़ होते हैं वैसे ही तुम बच्चों में भी नंबरवार पुरुशार्त अनुसार हैं। कोई बहुत अच्छा फल देते हैं, कोई हलका फल देते हैं। भिन भिन जाड होते हैं, ये फल देने वाला बगीचा है। इस दैवी जाड की स्थापना हो रही है। अत्वाप पूलों के बगीचे की स्थापना हो रही है। कल्प पहले मिसल आहिस्ते आहिस्ते मीठे खुश्बूदार भी बन रहे हैं। नमबर वार पुरशार्थ अनुसार सब वेराइटी है न। बाप के पास भी आते हैं। बाप का मुखडा देखने ये तो जरूर समझते हो बाबा हमको सुवर का मालिक बनाते हैं। ये बच्चों को निश्चय है जरूर। बेहद का बाबा हमको बेहद का मालिक बना रहे हैं। मालिक बनने में खुशी भी बहुत होती है। हद के मालिक पने में दुख है ये खेल ही सुख और दुख का बना हुआ है और ये भी भारतवासियों के लिए ही है बच्चों को बाबा कहे पहले अपना घर तो संभालो घर पर धने की नजर रहती है न तो बाब भी एक-एक बच्चे को बैट देखते हैं इनमें कौन-कौन स और कौन से अफगुण हैं बच्चे खुद भी जानते हैं बाबा अगर कहे कि बच्चे तुम सब अपनी-अपनी खामियां आपे ही लिखकर आओ तो जट लिख सकते हैं हम अपने में क्या गया खामी समझते हैं कोई न कोई खामी है जरूर संपून तो कोई बने नहीं है हा वह बतलानें से बाबा उस पर ही समझाएंगे इस समय तो बहुत खामिया हैं मुख्य सब खामिया होती ही हैं दे अभिमान के कारण वह फिर बहुत हैरान करती हैं अवस्ता को आगे बढ़ने नहीं देती इसलिए अब पूरी रीती पुरशार्त करना है ये शरीर भी अभी छोड़ कर जाना है दैवी गुड़ भी यहां ही धारन करके जाना है करमातीत अवस्ता में जाने का अर्थ भी तो बाबा समझा रहे हैं करमातीत होकर जाना है तो कोई भी फिलो न रहे क्योंकि तुम हीरे बनते हो न हमारे में क्या-क्या फिलो है ये तो हर एक जानते हैं क् कि तुम चैतन्य हो। जड़ हीरे में फ्लो होगा तो वे निकाल थोड़ी सकेंगे। तुम तो चैतन्य हो, तुम इस फ्लो को निकाल सकते हो। तुम कौडी से हीरे जैसा बनते हो। तुम अपने को अच्छी रीती जानते हो, सरजन पूछते हैं कौन सा फ्लो है, जो तुमको अटकाता है, आगे बढ़ने नहीं देता है, फ्लोलेस तो पिछाडी में बनना है, वस सब अभी निकालना है, अगर फ्लो नहीं निकलता, तो हीरे की वैल्यू कम हो जाती है, ये भी बड़ा पक्का जोहरी है न, सारी आयू हीरे ही इन आखों से देखते हैं, ऐसा जोहरी कोई होगा नहीं, जिसको इतना हीरों को परकने का शौक हो, तुम भी हीरे बन रहे हो, जानते हो कोई ना कोई फ्लो है जरूर, सम्पून बने नहीं है, चैतन्य होने कारण तुम पुर पुरशार्थ से फ्लो निकाल सकते हो, हीरे जैसा तो बनना है जरूर, सो तब बनेंगे जब पूरा पुरशार्थ करेंगे, बाप कहते हैं, तुम्हारी अवस्था ऐसी पक्की हो, जो शरीर छुड़ने समय अंत में कोई भी याद ना आए, ये तो क्लियर है, मित्र सम्बं अंधी आदी सब को भूलना है, सम्बंद रखना ही है एक बाप से, अभी तुम हीरे बन रहे हो, ये जवाहरात की दुकान है, तुम हर एक जोहरी हो, ये बातें दूसरा कोई भी जानता नहीं, तुम बच्चे जानते हो, हर एक के दिल में है, हम विश्व के मालिक बन रहे ह पुरशार्थ अनुसार तुम चैतन्य हो, चैतन्य हीरे जान सकते हैं न, हमारे में क्या-क्या खामी है, जो बाप से बुद्धी योग तुड़ाए कहां न कहां बटकाते हैं, बाप तो कहते हैं, बच्चे मामे कम याद करो, दूसरा कोई याद ना आये, ग्रहस्त व्यवहार में रहते, एक बाप क को याद करना है इन्हों की तो भट्टी बननी थी जो तैयार हो निकली सर्विस के लिए देखते हैं पुराने पुराने जो हैं वह अच्छी सर्विस कर रहे हैं थोड़े नई भी एड होते जाते हैं पुरानों की भट्टी बननी थी भल पुराने हैं तो भी खामिया हैं एम अबजेक्ट तो बाप समझाते हैं, सबसे जास्ती खाद है दे अविमान की, तब ही दे की तरफ बुद्धी चली जाती है, दे में होते हुए दे ही अविमानी बनना है, इन आखों से देखने वाली चीज कोई भी सामने ना आए, ऐसी अवस्ता जमानी है, हमारी बुद्धी में सिवा एक बाप के और शान्ती धाम के, कोई भी वस्तू याद ना आए, कुछ भी साथ नहीं ले जाना है, पहले पहले हम नए संबंध में आए, अभी है पुराना संबंध, पुराने संबंध की जरा भी याद ना आए, गायन भी है अंतकाल, ये अभी क की बात है, गीत तो कल्योगी मनुश्यों ने बनाए हैं, पर अंतु वह समझते थोड़े ही हैं, मूल बात बाबा समझाते हैं, एक बाप के सिवाय और कोई याद ना आए, एक बाप की याद से ही तुम्हारे पाप कट जाएंगे, और पवित्र हीरे बनेंगे, कोई कोई प बच्चों की वेल्यू उच करते रहते हैं, अपनी जाच करनी होती है, बाप कहते हैं अंतर मुख हो अपने में देखो, हमारे में क्या खामी है, कहां तक दे अविमान है, बाबा पुरशार्थ के लिए भिन भिन युक्तियां समझाते रहते हैं, जितना हो सके एक की याद रहे, भल कितने भी प्यारे हों, खुबसूरत बच्चे बहुत लवली हों, तो भी किसकी याद ना आए, यहां की कोई भी चीज याद ना आए, कोई कोई बच्चे में बहुत मुख रहता है, बाप कहते हैं उन सब से ममत को मिटाए एक की याद रखो, एक लवली बाप से ह योग रखना है, उन से सब कुछ मिल जाता है, योग से ही तुम लवली बनते हो, लवली आत्मा बनती है, बाप लवली प्योर है ना, आत्मा को लवली प्योर बनाने के लिए बाप कहते हैं, बच्चे जितना मुझे याद करेंगे, तुम अथा लवली बनेंगे, तुम इत आधा कल्ब तुम राज करते हो और फिर आधा कल्ब तुम ही पूजे जाते हो तुम खुद ही पुजारी बन अपने चित्रों को पूजते हो तुम हो सबसे लवली बनने वाले परन्तु जब लवली बाप को अच्छी रीती याद करेंगे तब ही लवली बनेंगे सिवाए एक बाप के और कोई याद ना आए तो अपनी जाच करो कि बाप को बहुत लव से याद करते हैं बाप की याद में प्रेम के आंसु आ जाएं बाबा मेरा तो आपके सिवाए दूसरा न कोई और कोई के याद ना आए माया के तूफान ना आए तुफान तो बहुत आते हैं न, अपने उपर बहुत जाँच रखनी है, हमारा लव बाप के सिवाय और कोई तरफ तो नहीं जाता है भल कितनी भी प्यारी चीज हो, तो भी एक बाप की ही याद आए तुम सब एक माशूक के आशिक बनते हो, आशिक माशूक जो होते हैं, एक बार एक दो को देख लिया, बस शादी आदी भी नहीं करते, रहते भी अलग हैं, परन्तु एक दो की याद बुद्धी में रहती है अभी तुम जानते हो, हम सब आशिक हैं, एक माशूक के, उस माशूक को तुम भक्ती मार्ग में भी बहुत याद करते थे, यहां भी तुम्हें बहुत याद करना है जबकी वह सम्मुक है, बाप कहते हैं, मा में कम याद करो, तो तुम्हारा बेड़ा पार हो, इसमें संशय की कोई बात नहीं है भगवान से मिलने के लिए सब भक्ती करते हैं, यहां कोई बच्चे तो बहुत हड़ी सर्विस करते हैं, सर्विस के लिए जैसे एक तम तड़फते हैं, बहुत महनत करते हैं ये भी तुम जानते हो कि बड़े आदमी इतना नहीं समझ सकेंगे परन्तु तुम्हारी महनत कोई व्यर्थ नहीं जाती है कोई समझ कर लायक बनते हैं फिर बाबा के आगे आते हैं तुम समझते हो ये लायक है वा नहीं द्रश्टी तो उन्हों को तुम बच्चों से मिलती है स्रंगार करने वाले तुम बच्चे हो जो भी यहां आय हुए हैं उन सब को तुम बच्चों ने स्रंगार कराया है बाबा ने तुम को कराया है तुम फिर औरों को स्रंगार कराये ले आते हो बाप आफरीन देते हैं जैसा स्रंगार किया है ऐसा ही औरों को भी कराते हैं बलकि अपने से भी औरों को अच्छा करा सकते हैं सबकी अपनी अपनी तकदीर है न कोई कोई समझने वाले समझाने वालों से भी तीखे हो जाते हैं समझते हैं इनसे हम अच्छा समझा सकते हैं समझाने का नशा चड़ता है तो वे फिर निकल पड़ते हैं बाब दादा दोनों की दिल पर चड़ पड़ते हैं बहुत नए नए हैं जो पुरानों से भी तीखे हैं काटों से अच्छा फूल बन पड़े हैं इसलिए बाबा एक-एक को बैठ देखते हैं इनमें क्या-क्या कमी है? ये कमी इनमें से निकल जाए तो बहुत अच्छी सर्विस करें बागवान है ना दिल होता है उटकर पिछाडी में भी जाकर देखूं क्योंकि पिछाडी में भी जाकर बैठते हैं अच्छे-च्छे महारतियों को तो फ्रंट में बैठना चाहिए इसमें किसी को धक्का आने की तो बात ही नहीं अगर धक्का आएगा रूठेंगे तो अपनी तकदीर से रूठेंगे सामने फूलों को देख-देख अथा खुशी होती है ये बड़ा अच्छा है इसमें थोड़ा डिफेक्ट है ये बहुत अच्छा साफ है इनमें अंदर कोई जंक जमी पड़ी है तो वह सारा किचला निकालना है बाप जैसा लव कोई नहीं करता इस्तरी का भी पती में लव रहता है न पती का इतना नहीं होता वह तो दूसरी तीसरी इस्त्री कर लेते हैं इस्त्री का तो पती गया बस या हुसेन या हुसेन करती रहती है पुरुसों के लिए तो एक जुत्ती गई तो और कर लेंगे शरीर को जुत्ती कहा जाता है शिव बाबा का भी लांग बूट है न अब तुम बच्चे समझते हो हम बाबा को याद करेंगे फस्ट क्लास बनेंगे कोई-कोई फैशनेबुल होते हैं तो जूतियां भी चार-पांच रखते हैं नहीं तो आत्मा की जूति एक है पाव की जूति भी एक होनी चाहिए परन्तु ये एक फैशन पड़ गया है अभी तुम समझते हो बाब से हम क्या वर्षा पाते हैं हम उस पैरडाइस के मालिक बन रहे हैं हैविन को कहा ही जाता है वंडर ओफ वर्ड जरूर हैविनली गौड फादर ही हैविन इस्थापन करेंगे अब तुम प्रैक्टिकल में स्रीमत पर अपने लिए स्वर्ग की स्थापना कर रहे हो यहां तो कितने बड़े-बड़े महल बनाते हैं यह सब खत्म हो जाएंगे तुम वहां क्या करेंगे दिल में आना चाहिए यहां तो हमारे पास कुछ भी नहीं है बैसे ही भल बाहर में घर ग्रेष्ट में रहते हैं यह भी समझते हैं सब कुछ बाबा का है हमारे पास तो कुछ नहीं हम ट्रश्टी हैं ट्रश्टी कुछ नहीं रखते हैं बाबा ही मालिक है ये सब कुछ बाबा का है घर में रहते भी ऐसे समझो साहुकारों की बुद्धी में तो ये बातें आना सके बाबा कहते हैं ट्रेश्टी हो रहो कुछ भी करो बाबा को इशारा देते रहो लिखते हैं बाबा मकान बनाओ बाबा कहेंगे भले बनाओ ट्रेश्टी होकर रहो बाप तो बैठा है न बाप जाएंगे तो सब इकटे जाएंगे अपने घर फिर तुम चले जाएंगे अपनी राजधानी में हमको फिर कल्प कल्प आना ही है पावन बनाने अपने समय पर आता हूँ अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रोहानी बाप की रोहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला सभी से ममत्व निकाल एक लवली बाप को याद करना है अंतर मुख हो अपनी कमियों की जाच कर निकालना है वैल्यूबल हीरा बनना है दूसरा जैसे बाप ने हम बच्चों को शरंगार किया है ऐसे सब का शरंगार करना है काटो को फूल बनाने की सेवा में लग जाना है ट्रस्टी होकर रहना है वर्दान ब्रामन जीवन में एक व्रता के पाठ द्वारा रोहानी रोयल्टी में रहने वाले संपून पवित्र भव। ब्रामन जीवन में एक व्रता के पाठ द्वारा रोहानी रोयल्टी में रहने वाले संपून पवित्र भव। इस ब्रामन जीवन में एक व्रता का पाठ पक्का कर प्योरिटी की रोयल्टी को धारन कर लो तो सारे कल्प में ये रोहानी रोयल्टी चलती रहेगी। आपके रोहानी रोयल्टी और प्योरिटी की चमक परमधाम में सर्वात्माओं में स्रेष्ट है। आधीकाल देवता स्वरूप में भी ये पर्सनेलिटी विशेश रही है। फिर मध्यकाल में भी आपके चित्रों की विधी पूर्वक पूजा होती है। इस संगम युक पर ब्रामण जीवन का आधार प्योरिटी की रोयल्टी है। इसलिए जब तक ब्रामण जीवन में जीना है तब तक संपूर्ण पवित्र रहना ही है। सिलोगन आप सहन शीलता के देव और देवी बनो तो गाली देने वाले भी गले लगाएंगे। अच्छा, Óm Shanti, Óm Shanti, Óm Shanti अच्छा, Óm Shanti, Óm Shanti